हेलो एवरीवन, आज है फर्स्ट सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vodafone Idea के बारे में। पंद्रह रुपए का शेयर है। फ्राइडे को एक मेजर फॉल यहाँ पर आया था, पाँच परसेंट तक गिर गया था एक ही झटके में, वो भी मार्केट क्लोज होने के आधे घंटे में एक झटके में गिरा था ये। और उसकी वजह भी है, बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, साथ ही साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि भैया चल क्या रहा है इस कंपनी में। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पंद्रह साढ़े पंद्रह रुपये का शेयर है ये और गिरावट डेफिनेटली है। एक महीने में भी देखो तो पाँच परसेंट का डिक्लाइन है, लेकिन ग्राफ इंटरेस्टिंग है। गिरावट आती है तेज़ी आ जाती है, गिरावट आती है तेज़ी, गिरावट तेज़ी, वही खेल चल रहा है यहाँ पर। और पंद्रह और सोलह की रेंज में ये अटका हुआ है, पंद्रह और सोलह की रेंज में ही अटका है ये। लेकिन एक साल में देखें तो सत्तर परसेंट की तेज़ी भी है। बेहतरीन रफ्तार हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। साढ़े सत्रह पे गया था, वापस गिरावट आई थी, बारह साढ़े बारह पर आया। लेकिन जब एफ पी ओ इनका आया था, अच्छा रिस्पॉन्स मिला था, तेज़ी हमें देखने को मिली। इस इतना ही नहीं, इलेक्शन से पहले की ये बात है और चर्चा भी हो रही थी कि भैया टैरिफ बढ़ने वाले हैं इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद, तो उसके चलते भी तेज़ी हो रही थी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में भैया इन्होंने ए जी आर ड्यूज़ जो है उसको रिकैलकुलेशन को लेकर इन्होंने पिटीशन भी दाखिल करी थी, वो भी इनकी पिटीशन अप्रूव हो चुकी थी। हालांकि हियरिंग अभी कल हुई थी इनकी, और ये सारी चीज़ें यहाँ पर चल रही थी, तो बड़ी तेज़ी आई। उसके बाद साढ़े अठारह पर जाने के बाद जिस दिन यहाँ पर टैरिफ बढ़ गए, इसमें गिरावट शुरू हो गई और अभी ये अटका है पंद्रह और सोलह की रेंज में। और देखिए हमें ये भी समझना होगा कि Vodafone Idea के ऊपर कर्जा बहुत सारा है, बहुत सारा कर्जा है, चाहे वो गवर्नमेंट का हो चाहे वो बैंकों का कर्जा हो, बहुत सारा कर्जा है। कई लेंडर्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने डेट को इक्विटी में कन्वर्ट भी करा है, उनमें से अगर आप देखोगे तो वो समय समय पर बिकवाली करते रहेंगे। कल जो मतलब जो फ्राइडे को हमें यहाँ पर बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, उसकी वजह ये थी कि यूबीएस प्रिंसिपल कैपिटल एशिया ने 0.54% का जो स्टेक है Vodafone Idea में उनका, हालांकि उससे ज़्यादा का ही है, उसको बेच दिया तकरीबन 600 करोड़ में। और ये बड़ा मतलब बहुत ही बड़ा नंबर है ये। यहाँ पर देखो तो इन्होंने तकरीबन 38.20 करोड़ शेयर्स जो हैं वो बेचे बल्क डील के ज़रिए। कितने रुपए पर? 15.67 रुपीज़ पर इन्होंने बेचा है पर शेयर। तो बहुत बड़ी बिकवाली यहाँ पर इन्होंने करी हुई थी और गिरावट हम देख ही रहे हैं यहाँ पर हो क्या रहा है। और इतना ही नहीं, ऐसे कई लेंडर्स हैं जिन्होंने अपने डेट को इक्विटी में कन्वर्ट करा हुआ है। आने वाले टाइम में वो लोग भी जब हल्की सी भी तेज़ी वोडाफोन में आएगी वो बेचने के लिए ज़रूर आगे आ जाएंगे। और ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि ये दिक्कतें रहेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे लगता है कि धीरे धीरे ही सही लेकिन तेज़ी आएगी। लेकिन आपका जो अप्रोच है वो अनरियलिस्टिक नहीं होना चाहिए।
मुझे लगता है कि यहाँ पर तेज़ी जो एक्सपेक्टेड रहेगी सालाना वो शायद 10 से 15% आपको देखने को मिलेगी। इस बीच ऐसा भी हो सकता है बीच में कि शायद बीच में 50% की तेज़ी दिखा दे, लेकिन बाद में गिरकर वही होगा कि 20-30% 40% का फिर से डिक्लाइन आ जाए और एंड ऑफ द ईयर अगर आप देखो तो मुश्किल से 10-12% की तेज़ी रह जाए। तो ऐसा चार्ट पैटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। और जहाँ तक इसके वॉल्यूम्स की बात करें तो भाई साहब फ्राइडे को अगर आप नंबर्स ऑफ शेयर देखोगे तो 421 करोड़ शेयर ट्रेड हुए थे, उससे भी ज़्यादा। तो नंबर ऑफ वॉल्यूम बहुत हाई था यहाँ पर, बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग तो हो रही है। और एक जो बड़ी ब्लॉक डील मैंने आपको कही वो एक भी एक बहुत बड़ी वजह यहाँ पर ज़रूर थी। इसका जो मार्केट कैप है वो 1,09,000 करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। कंपनी को लेकर अगर हम बात करने जाए तो कंपनी में according to money control user हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, बेचने के बाद कोई नहीं कह रहा है। अगेन ये यूजर्स कह रहे हैं, ठीक है, कोई एनालिस्ट नहीं कह रहा है ये चीज़, ये आम लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर। और जहाँ तक इस कंपनी में अगर हम बात करने जाए यहाँ पर इनके वैल्यूएशन को लेकर तो पी जाहिर सी बात है वो आपको नेगेटिव में ही देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है, कंपनी लॉस मेकिंग है। और 22% एनालिस्ट ही है जो खरीदारी की बात यहाँ पर कर रहे हैं। फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे तो यहाँ पर लास्ट क्वार्टर के नंबर ख़राब ही थे, लेकिन एटलीस्ट थोड़े से बेटर थे इससे पहले के क्वार्टरों के मुकाबले। अब देखिए यहाँ पर 10,765 करोड़ का रेवेन्यू था, तो रेवेन्यू में कोई उतना बड़ा जंप नहीं आया है, लेकिन लॉस तकरीबन 6,432 करोड़ का रहा। क्वार्टरली के बहुत बड़ा लॉस है, लेकिन कंपनी इससे पहले और बड़े बड़े लॉस कर रही थी, तो कह सकते हैं कि चलो थोड़ा सा यहाँ पर नुकसान कम ज़रूर हुआ है। और उसकी वजह भी है कि कुछ कर्जा चुकाया, कुछ लोगों को जो डेट है उसको इक्विटी में कन्वर्ट करा, ये एक वजह यहाँ पर ज़रूर है। और आने वाला क्वार्टर सितंबर का बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। रीज़न ये है कि कंपनी ने एफपीओ के ज़रिए जो पैसा रेस करा है उसका थोड़ा बहुत असर दिखना चाहिए। इतना ही नहीं, जो 15 से 20% का टैरिफ बढ़ाया गया है वो रेवेन्यू में बढ़ता नजर आएगा, तो प्रॉफिट में भी उसका असर देखने को मिलेगा। जो लॉस अगर आपको इतना ज़्यादा देखने को मिल रहा है वो शायद थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। Vodafone Idea में डेट को रिडक्शन को लेकर मैनेजमेंट ने भी कहा था कि इमीडिएट बेस पे कोई यहाँ पर डेट रिड्यूस होने वाला नहीं है, बहुत लंबा प्रोसेस है, बहुत लंबा टाइम यहाँ पर लगने वाला है। और तब तक Vodafone Idea के शेयर में अगर आप देखोगे तो अप्स एंड डाउन्स वाला ही माहौल चलेगा और ख़बरों के आधार पर ये ट्रेड होगा। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो 37.17% की है। और प्रमोटर दो लोग हैं यहाँ पर, एक तो आदित्य बिरला ग्रुप है और दूसरा यहाँ पर वोडाफोन जो ग्रुप है वो है। 6.12% म्यूचुअल फंड के पास है, 0.86% डोमेस्टिक के पास है, 12.77 एफ आई लेकर बैठे हुए हैं। रिटेल के पास 5.89% की होल्डिंग है, अदर पार्टीज 37.18% और इसमें गवर्नमेंट के पास भी तकरीबन 23 से 24% के आसपास की होल्डिंग गवर्नमेंट भी यहाँ पर ओन करती है। एक्चुअली में गवर्नमेंट को ये जो होल्डिंग मिली है वो मजबूरी में मिली थी। ए जी आर ड्यूज़ का तकरीबन 16,000 करोड़ से भी ज़्यादा का पैसा चुकाना था, हर साल 5,000 करोड़ इनको चुकाने लगे और उसी को लेकर जो पेमेंट्स थी वो पेंडिंग थी इनकी और पैसा था नहीं वोडाफोन के पास, तो गवर्नमेंट को मजबूरी में सोलह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का जो था उसका जो चुकाने वाला अमाउंट उसको इक्विटी में कन्वर्ट करना पड़ा दस रुपये के हिसाब से। और अभी हाल फ़िलहाल में जब एफपीओ के ज़रिए पैसा रेस करने की बारी आई थी तो गवर्नमेंट ने भी अपने स्टेक को ऑफलोड करा था। जो गवर्नमेंट की होल्डिंग तैंतीस परसेंट की थी वो घटकर यहाँ पर हो गई है अभी तेईस से चौबीस परसेंट की। तो गवर्नमेंट को फ़ायदा तो हुआ, पैसा इन्होंने आधे से ज़्यादा रिकवर भी कर लिया यहाँ पर, ये आप कह सकते हो एफपीओ में। तो गवर्नमेंट ने फ़ायदा तो यहाँ पर करा अपना, ठीक है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। आधा पैसा ऑलमोस्ट, आधा नहीं लेकिन एटलीस्ट बहुत सारा पैसा जो है वो रिकवर तो करा है यहाँ पर। लेकिन जो सबसे बड़ी अपडेट्स है वो यहाँ पर इनके एजीआर को केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन है उसको लेकर है। और यहाँ पर अगर आप देखो तो इसमें कोई अच्छा डेवलपमेंट इनके फेवर में आना चाहिए। और अगेन ये जो मामला है वो लंबा खींचने वाला है, ठीक है। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं होता कि भैया डेट मिल गई तो अगले दिन फैसला आ जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। क्या क्या फाइंडिंग्स निकल कर आती है, क्या इनके फेवर में आता है कि नहीं, जो इन्होंने बोला है कि भैया इतना नहीं इतना होना चाहिए, वो चीज़ें इनके फेवर में होती है कि नहीं, वो देखना यहाँ पर इंटरेस्टिंग रहने वाला है। और अगर ऐसा होगा तो चीज़ें बेहतर है। यहाँ पर बीच में अगर देखो तो सिटी ने यहाँ पर बाय कॉल दिया था वोडाफोन में, तकरीबन बाईस रुपये का टारगेट उन्होंने यहाँ पर दिया हुआ था। लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा था the Supreme Court decision could be a material development on a long pending matter. अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर इनका ये फेव, इनका ये मानना है। ओवरऑल अगर हम वोडाफोन के बारे में देखें तो अगेन मैं कहूँगा कि कंपनी बर्बाद नहीं होने वाली है, एटलीस्ट कुछ सालों के लिए तो नहीं होगी। लेकिन शेयर प्राइस डेफिनेटली यहाँ पर कोई बहुत बड़ी तेज़ी दिखा नहीं रहा है और कुछ और टाइम के लिए इसी रेंज के आसपास भटक सकता है। और अगर तेज़ी आती भी है, मान लीजिए कि यहाँ से दोबारा तेज़ी दिखाकर सत्रह अठारह की रेंज में ज़्यादा है, तो फिर से एक प्रॉफिट टेकिंग भी वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने भैया डेट को इक्विटी में जब कन्वर्ट करा है तो वो बिकवाली ज़रूर करेंगे उस टाइम पर, और ये सारी चीज़ें तब आपको देखने को मिलेगी भी। तो ओवरऑल नज़र रखिए इस कंपनी के ऊपर। और हाँ, बहुत लंबा पीरियड का आपको वेट करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पर ख़रीदारी करते हो। डेफिनेटली ऐसा ज़रूर होगा कि साल में या फिर दो साल में एक टाइम ऐसा ज़रूर आएगा कि ये आपको मतलब एक ही झटके में बीस मतलब चालीस पचास परसेंट का रिटर्न दे दे, लेकिन बाद में ऐसा भी ज़रूर होगा कि वापस से तीस पैंतीस परसेंट की गिरावट भी देखने को मिल जाए फ़ौरन आपको। तो ये खेल चलता रहेगा और लॉन्ग टर्म के लिहाज से मैं मानता हूँ कि थोड़ी थोड़ी तेज़ी एक्सपेक्टेड रहनी चाहिए यहाँ पर, ये मेरा मानना है। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vodafone Idea के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.